Hello friend, welcome to my channel. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ग्रो ऐप से आप किसी भी माइक्रो फाइनेंस या एमआई पेमेंट आप कैसे कर सकते हैं, यानी आप किसी भी कंपनी का लोन कैसे भर सकते हैं और कैशबैक कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे।
तो आपको ग्रो एप्लीकेशन ओपन करना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि मेरा ग्रो एप्लीकेशन ओपन हो चुका है और हम माइक्रो फाइनेंस या एमआई किसी भी कंपनी का लोन आप भरना चाहते हैं ऑनलाइन तो आप कैसे भर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, बिल पे क्लिक करना होगा और आप यहाँ देख सकते हैं फाइनेंस, ठीक है। उसके बाद लोन एमआई, ठीक है, इस पे आपको क्लिक करना होगा। लोन एमआई पे क्लिक करना होगा तो मतलब आपको यहाँ पे डिसाइड करना होगा कि आप किस फाइनेंस से लोन लिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फाइनेंस का नाम ऐड कर दीजिए, लिख दीजिए। तो मैं समस्ता से लिया हूँ, तो आप यहाँ देख सकते हैं माइक्रो फाइनेंस समस्ता। उसके बाद एंटर योर अकाउंट नंबर, ठीक है, अकाउंट नंबर या लोन आईडी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लोन अकाउंट नंबर यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि मेरा अकाउंट नंबर ऐड हो गई है। उसके बाद आपको नीचे में नाम ऐड करना है कि किस नाम से आपका लोन चल रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे नाम ऐड कर देता हूँ। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको दिखाई देगा कि आपका लोन कितने का है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि लोन अमाउंट आ जाएगा यहाँ पे। उसके बाद आपको पे पे क्लिक करना है, ठीक है। जब आप पे पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा, आप अगर न्यू कार्ड भी ऐड कर सकते हैं। तो हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे परमिशन मांगे जाएगा आपसे, तो आपको एलो एलो कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको फर्स्ट नंबर ऑप्शन सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको सिम वेरीफाई करना है, ठीक है। तो जो नंबर आपके बैंक अकाउंट में लिंक है वो नंबर यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको सेंड एसएमएस पे क्लिक कीजिए नीचे में। उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई योर मोबाइल नंबर, यहाँ पे आपका वेरीफाई हो चुका है। उसके बाद आपको पे पे क्लिक करना है। उसके बाद फिर कंटिन्यू पे क्लिक करना है, ठीक है। जब आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको यूपीआई पिन ऐड करके अपना पेमेंट कर लेना है। तो इस तरह से आप एमआई पेमेंट कर सकते हैं।